Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore, welcome in Engineers Wallah. I hope so guys कि आप सबकी तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही होगी और आप लोग फुल डेडिकेशन के साथ अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू कर रहे होंगे। गाइस आप सबको पता है आप लोगों के लिए कोई भी नोटिफिकेशन अपडेट या इन्फॉर्मेशन आती है तो टाइमली बेसिस पर आपको मिल जाती है Engineers Wallah के प्लेटफॉर्म पर, जिससे कि कोई भी आपकी अपॉर्चुनिटी जो है वो मिस ना हो। गाइस आज का जो नोटिफिकेशन आया है वो CPCL में आया है, जिसको चेन्नई पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के नाम से जाना जाता है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है और ग्रुप कंपनी है IOCL का। यहाँ पर रिक्रूटमेंट जो हो रही है वो नॉन एग्जीक्यूटिव पर्सनल की रिक्रूटमेंट हो रही है। और आप सबको पता है CPCL जो है वो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का, आपको मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि क्या है उसका सब्सिडरी आप कंसिडर कर सकते हो, ग्रुप कंपनी आप कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पर जो वैकेंसी निकाली है जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट प्रोडक्शन की, यहाँ पर ट्रेनिंग की vacancies category two, junior quality control analyst analyst, इसके अलावा जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट की यहाँ पर आपको देखोगे four mechanical electrical instrumentations P N mechanical, और ये सारी वैकेंसीज आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। यहाँ पर अगर हम देखें टोटल वैकेंसीज का नंबर जो है वो 73 यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो 73 वैकेंसीज आपकी यहाँ पर निकली हुई है। गाइज यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आ, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल है। इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी, जो पर्टिकुलरली अगर आप यहाँ पर देखो तो वो जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो उस पर जाके भी आप अप्लाई कर सकते हो, CPCL की जो भी वेबसाइट है। और यहाँ पर अगर हम देखें गाइस जो pw कैंडिडेट हैं वो भी इस पर्टिकुलर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट डिसेबिलिटी के हिसाब से वो लोग यहाँ पर एलिजिबल भी है। और यहाँ पर अगर हम देखें गाइस और भी इन्होंने इन्फॉर्मेशन दे रखी है। अपर एज लिमिट जो इन पोजीशंस के लिए है वो थर्टी ईयर रखी है, CPCL zero three, CPCL zero seven और CPCL जीरो टेन जो रिक्रूटमेंट है उसके लिए। और अगर आप देखोगे रिमाइनिंग जितनी भी है उनके लिए 26 ईयर इन्होंने रखी है। बाकी आप schedule caste, schedule tribe, other backward class, personal with benchmark with disability, ex serviceman, इन सबसे बिलोंग करते हैं तो आपको रेस्पेक्टिवली आपको वहां पर एज रिलेक्शन भी मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं गाइस कि आप लोग Kuldeep sir underscore PW Telegram channel जो है टेलीग्राम पर जाकर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, उसको जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। उसमें आपको जो भी करियर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, नोटिफिकेशन है, सारे टाइमली बेसिस पर मिल जाते हैं। मेरे से आप गाइडेंस ले सकते हो। ये जो भी नोटिफिकेशंस में वैकेंसीज वगैरह आती है, ये सारी पीडीएफ्स वगैरह भी मिल जाती है। तो सारी अपडेट के लिए आप लोग Kuldeep sir underscore PW Telegram channel join करके रखिए। यहाँ पर अगर हम देखें junior engineering assistant for production category first के लिए देखोगे, इसके अलावा junior engineer assistant for production के लिए अगर आप देखोगे तो थ्री ईयर का डिप्लोमा आपका अगर केमिकल, पेट्रोलियम, पेट्रोलियम इंजीनियरिंग, इसके अलावा बीएससी विद केमिस्ट्री, ये वाले बच्चे भी यहाँ पर एलिजिबल है। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, 55% मार्क्स होने चाहिए एससी एसटी के कैंडिडेट्स के लिए। और यहाँ पर गाइस अगर हम देखें junior engineering assistant for production trainee जो है इसके लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है। जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट for production category first के लिए वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए और junior assistant for production category two के लिए मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस आपको चाहिए। यहाँ पर जूनियर क्वालिटी कंट्रोल अगर आप देखोगे तो इसमें बीएससी जिन्होंने केमिस्ट्री से कर रखी है वो सब एलिजिबल है, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं चाहिए होगा। Junior assistant for mechanical training अगर आप देखोगे तो junior engineering assistant for mechanical training के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। थ्री ईयर अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है मैकेनिकल में तो आप इस फॉर्म को पर्टिकुलरली फिल कर सकते हो। अगर आप junior engineering for mechanical category one में अप्लाई कर रहे हैं तो वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। Junior engineering assistant for mechanical category two में अप्लाई कर रहे हो तो मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे चाहिए होगा। और junior engineering trainee for electrical training के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो थ्री ईयर का डिप्लोमा आपका इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आप तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको रिक्वायर्ड नहीं है। Junior engineering assistant for electrical category first के लिए वन ईयर का experience, junior engineering assistant for electrical category two के लिए अगर आप देखोगे तो यहाँ थ्री ईयर का एक्सपीरियंस आपका रिक्वायर्ड होता है। ऐसे ही आप इंस्ट्रूमेशन के लिए भी देख सकते हो। इंस्ट्रूमेशन के लिए भी three year diploma in instrumentation and instrumentation and electronics and instrumentation and control, electronics and communication, इन सब में है। कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आप junior engineering assistant for instrumentation training में अप्लाई कर दो। अगर आप junior engineering assistant for instrumentation category one में अप्लाई करेंगे तो वन ईयर कैटेगरी, अगर आप यहाँ पर देखेंगे पी एंड you जो मैकेनिकल है, डिप्लोमा इन मैकेनिकल वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस के साथ। Junior engineering assistant P and U electrical वाले भी डिप्लोमा वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं वन ईयर एक्सपीरियंस के साथ। Junior technical assistant for fire and safety है तो इसमें मैट्रिक वाले बच्चों के लिए ये रखा हुआ है। यहाँ पर जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट की ये वैकेंसी भी मैट्रिक वाले बच्चों के लिए है। तो गाइस काफ़ी सारी वैकेंसीज अगर आप देखोगे विदाउट एक्सपीरियंस ही है, कुछ में वन ईयर का एक्सपीरियंस है, तो आप डिपेंड ऑन your qualification आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर अगर हम सिलेक्शन मेथोडोलॉजी देखें तो गाइस ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसके अलावा स्किल प्रोफेंसी और फिजिकल टेस्ट आपका यहाँ पर होने वाला है। ऑनलाइन टेस्ट होगा वन ट्वेंटी मार्क्स का आपको होगा, टू पार्ट्स में होगा, general aptitude, verbal ability, GK, reasoning, logical deduction, numerical ability, इन सब के लिए, और कंप्राइज करता है fifty question and concern discipline knowledge आपकी सेवेंटी क्वेश्चंस की होगी। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग भी आपकी यहाँ पर होने वाली है। एग्जाम आपका टू आवर्स का रहने वाला है और एग्जाम जो शेड्यूल होगा वो चेन्नई में होगा। टेन मार्च two thousand twenty four को एग्जाम होगा, उसी के हिसाब से आपको एडमिट कार्ड वगैरह भी अपलोड कर देंगे, उसके हिसाब से ये शॉर्ट लिस्टेड कर लेंगे जो भी इनकी फाइनल जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। फिजिकल टेस्ट में आपका हाइट जो है 160 सेंटीमीटर, वेट जो है 50 केजी और नॉर्मल मिनिमम होना चाहिए। चेस्ट जो है नॉर्मल 81 और एक्सपेक्टेड अगर एक्सपेंड कर दो तो 86.5 आपका होना चाहिए। आपको 1.6 किलोमीटर की 6 मिनट की एंड्योरेंस रनिंग होती है, लोड कैरिंग कैपेसिटी आपकी होनी चाहिए। ये सारी आपकी चीज़ें मेडिकल फिटनेस वगैरह भी यहाँ पर देखी जाती है। इसमें अगर हम देखें गाइस आपको जो सैलरी यहाँ पर मिलेगी, कैंडिडेट जो आईडीए पे पे जाते हैं पे स्केल उनका 25,000 से लेके वन लाख फाइव थाउजेंड के आसपास रहने वाला है बेसिक पे। और इसके अलावा आप देखो तो इसी के हिसाब से फिर आपको सारे जो बेसिक पे पे L T allowances, gratuity, reimbursement, ये सारी फैसिलिटी आपको मिलेगी। और अगर आप position C P C P C L zero three, C P C L zero seven, C P C L zero ten में अप्लाई करते हैं तब आपका इसमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेके वन लाख फाइव थाउजेंड के आसपास सैलरी रहेगा। थ्री परसेंट का आपका एनुअल इंक्रीमेंट रहता है। इसके अलावा यहाँ पर इस पोस्ट के लिए अगर आप देखोगे बहुत सारी जो अदर पोस्ट है इसमें आपकी सैलरी फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास रहती है और बाकी उसी के हिसाब से आपको यहाँ पर सारे के सारे अलाउंसेज भी मिलते हैं। एप्लीकेशन फीस अगर आप यहाँ पर देखें गाइस तो एप्लीकेशन फीस आपकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसमें रखी है। और अप्लाई करने के लिए गाइस आपको क्या करना है, इसके जो भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है उसके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके ओटीपी वगैरह आती है, फिर पर्सनल डिटेल डॉक्यूमेंट ये सब जब आप अपलोड करते हैं तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जिन लोगों ने का वर्क एक्सपीरियंस है तो वो वर्क एक्सपीरियंस भी वहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। तो गाइस बाकी भी इन्होंने इंपॉर्टेंट अपडेट दे रखी है, आप लोग Kuldeep sir underscore PW Telegram channel join कर लीजिएगा, वहाँ पर इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपको टाइमली बेसिस पर मिलती रहेगी। बाकी आप लोग अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए, आगे भी आप लोगों के लिए कोई भी नोटिफिकेशन अपडेट या इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको टाइमली बेसिस पर मिल जाएगी। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, see you.